कनाडा की राजधानी क्या हो जाती है? ओटावा हो जाती है। अगर मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि कनाडा का सबसे बड़ा शहर, ठीक है, कनाडा का सबसे बड़ा शहर कौन सा हो जाता है? सबसे बड़ा शहर, कनाडा का सबसे बड़ा शहर कौन हो जाता है? कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। बहुत ही ज्यादा जनसंख्या और लोग यहां से, भारत वाले लोग ना यहाँ पे बहुत जाते हैं, भारत वाले लोग यहाँ पे बहुत जाते हैं कनाडा में। डॉलर इसकी मुद्रा हो जाती है। जस्टिन ट्रूडो, याद रहेगा, जस्टिन ट्रूडो क्या हो जाता है? प्रधानमंत्री हो जाता है। यहां पे जो उच्चायुक्त है अजय कुमार बिसारिया हो जाता है। कौन सा? अजय कुमार बिसारिया। याद रखिएगा साथी, कनाडा में किस भारतीय मूल की महिला को डिफेंस मिनिस्टर बनाएगा? अति महत्वपूर्ण सवाल। कनाडा में किस भारतीय मूल की महिला को साथी हाल ही में, हाल ही में डिफेंस मिनिस्टर बनाएगा? कमेंट करके बताइएगा। कनाडा में, कनाडा में किस भारतीय मूल की महिला को, किस कनाडा में किस भारतीय मूल की महिला को, भारतीय <clears throat> मूल की महिला को, भारतीय मूल की महिला को कमेंट करके बताएगा। हाल ही में, हाल ही में साथी भारतीय मूल की महिला को हाल ही में डिफेंस मिनिस्टर रक्षा मंत्री बनाया गया। कहां पे? रक्षा मंत्री बनाया गया। अति महत्वपूर्ण सवाल, अति महत्वपूर्ण सवाल व्यक्ति विशेष में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। चलेगा। कनाडा का सबसे बड़ा शहर टोरंटो, याद रखिएगा साथी, टोरंटो, टोरंटो ये कनाडा का सबसे बड़ा शहर हो जाता है। कौन सा? टोरंटो कनाडा का सबसे बड़ा शहर हो जाता है। आपने विनीपेग का यहां का एक शहर का नाम सुना है, विनीपेग, याद रखिएगा। रक्षा मंत्री किसे बनाया गया? रक्षा मंत्री साथी अनीता आनंद को, ठीक है। अनीता आनंद किस देश में पूछेगा? अनीता आनंद को किस देश में भारतीय मूल के महिला है जिनको की रक्षा मंत्री बनाया गया? कनाडा में बनाया। कहां पे? कनाडा में बनेगा। कनाडा का एक शहर है दोस्त जिसका नाम है विनीपेग, ठीक है, याद रखिएगा। कनाडा का एक और शहर है जिसका नाम है विनीपेग। क्या नाम हो जाता? विनीपेग। विनीपेग, विनीपेग क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता? विनीपेग, याद रखिएगा। कनाडा का एक और शहर है जिसका नाम है विनीपेग। विनीपेग में याद रखिएगा गेहूं का विश्व, बहुत सही शानदार, विश्व में गेहूं की सबसे बड़ी मंडी कहां पे? विश्व में गेहूं की सबसे बड़ी मंडी विनीपेग में। विश्व में, ठीक है, विश्व में गेहूं की सबसे बड़ी मंडी, गेहूं की सबसे बड़ी मंडी कहां पर जाते हैं? तो गेहूं की सबसे बड़ी मंडी, ये पेपर में बहुत बार पूछा जाता है, बड़ी मंडी। तो विश्व की सबसे, गेहूं की सबसे बड़ी मंडी पूछेगा कहां पर जाते हैं? तो विनीपेग में हो जाता है। कौन से देश में? कनाडा में। तो विनीपेग विश्व में गेहूं की सबसे बड़ी मंडी, विश्व में गेहूं की सबसे बड़ी मंडी। बहुत सही, शानदार, लाजवाब। चलेगा। अब थोड़ा सा साथी आपको दिखाता हूं। पहले ना मैं आप लोग को पहले कभी कराया हूं तो पूरा कंबाइंड नॉर्थ अमेरिका कराया हूं, ठीक है। पहले क्या करा हूं साथी, कंबाइंड क्या करा हूं, नॉर्थ अमेरिका करा हूं। आज क्या करूंगा कि कंबाइंड नॉर्थ अमेरिका ना कराकर आज मैं कनाडा आपको कराऊंगा। कनाडा से क्या क्या आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं, ठीक है। कनाडा से क्या क्या आपसे सवाल पूछे जाता है। सबसे पहले तो याद रहेगा साथी, ये पूरा का पूरा कनाडा, अब ध्यान से समझिएगा, मैप वगैरह लेकर बैठ जाएगा, ठीक है। पहले तो बताइए मैप क्लियर दिख रहा है कि नहीं? यूएसए कनाडा के बीच में पांच झीलें, और भी दोस्त झीला नहीं झीलें हो जाती, चलेगा।
ये वाली जो मैप हो जाती है साथी, ये जो पूरा का पूरा ग्रीन दिख रहा है, ठीक है, ये पूरा, सॉरी यहां पर भी है, ठीक है, ये पूरा का पूरा ग्रीन हो जाता है, ये पूरा का पूरा ग्रीन हो जाता है, ठीक है, यह पूरा का पूरा इस तरीके से ध्यान सुनिएगा, ये पूरा का पूरा इस तरीके से जो हो जाता है ग्रीन वाला, ठीक है, ये वाला ग्रीन वाला पूरा का पूरा जो पोर्शन हो जाता है ये ग्रीन हो जाता है, ये कौन हो जाता है, कनाडा, ठीक है, ये कनाडा हो जाता है, ये क्या हो जाता है, पूरा का पूरा कनाडा हो जाता है। इधर साथ ये वाला जो दिख रहा है, इधर वाला ये जो दिख रहा है ना, ये वाला ग्रीनलैंड का हिस्सा, कौन सा, ये ग्रीनलैंड, कनाडा से तो लगा ही हुआ ना ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड पे किस देश का अधिकार है, ग्रीनलैंड पे किस देश का अधिकार है बताएंगे, ग्रीनलैंड पे किस देश का अधिकार है, अभी जितना मैं, हाँ दिख रहा, अभी इतना ही दिख रहा है, जितना दिख रहा है उतना ही दिख रहा है, ठीक है, चलेगा। याद रखिए साथी, सबसे पहला सवाल आपके पास, ठीक है, सबसे पहला सवाल कनाडा के बारे में, मैं नॉर्थ अमेरिका नहीं कनाडा के बारे में याद रखिएगा, कनाडा के बारे में लिखिएगा। कनाडा मेरे प्यारे साथी यह पूछेगा किस महाद्वीप में है, तो नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप में। किस महाद्वीप में हो जाता है, नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप में। याद रखिएगा साथी, कनाडा विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश हो जाता है, कनाडा विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश, दूसरा सबसे बड़ा देश, पहला कौन है, दूसरा सबसे बड़ा देश, पहला कौन है, ठीक है, चलेगा। याद रखिएगा कनाडा की तटीय सीमा सबसे ज्यादा है, कनाडा की तटीय सीमा सबसे ज्यादा हो जाता है। आप मुझे कमेंट करके बताइए, अगर आपसे सवाल पूछेगा कि किस डेट की तटीय सीमा सबसे लंबा है, देखो सबसे लंबा तटीय सीमा और सबसे बड़ा तटीय सीमा में अंतर है, तो याद रखिए साथी सबसे ज्यादा तटीय सीमा, ठीक है, कोस्ट लाइन, ये याद रखिए पूरा कितना फैला हुआ है, ठीक है, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा तटीय सीमा, सबसे ज्यादा तटीय सीमा किसके बीच में हो जाता है, सबसे ज्यादा तटीय सीमा कनाडा के बीच में हो जाता है, ठीक है, सॉरी किसका हो जाता है तटीय सीमा, तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा तटीय सीमा कनाडा का हो जाता है। याद रखिएगा सबसे ज्यादा तटीय सीमा किसकी हो गई साथी, कनाडा का हो गया। याद रखिएगा ये वाली जो रेखा हो जाती है, ठीक है, ये वाली जो लाइन हो जाती है, इसको बोलते हैं साथी, ये जो लाइन क्या करे, ये कनाडा को किससे अलग कर रहा है, कनाडा को क्या कर रहा है, यूएसए से अलग कर रहा है। तो विश्व की सबसे बड़ी, ठीक है, विश्व के सबसे बड़ी सीमा कौन सी दो देशों के बीच में हो जाती है, विश्व की सबसे बड़ी सीमा, विश्व की सबसे बड़ी सीमा पूछेगा, विश्व की सबसे बड़ी सीमा, सबसे लंबी सीमा, विश्व की सबसे लंबी सीमा कौन सी दो देशों के बीच में हो जाती है। देखो मैंने आप लोगों को साथी बता, अभी बता, पूछा हूं ना कि सबसे लंबा तटीय सीमा, तो नॉर्थ साउथ अफ्रीका में जो चिली है, चिली देखे दोगे तो इस तरीके से पूरा का पूरा लंबाई में है, तो सबसे लंबा तटीय सीमा किसकी है, चिली की है, ठीक है, सबसे लंबा तटीय सीमा किसकी है, चिली की है, जबकि सबसे बड़ा ही हो जाता है, ठीक है, सबसे लंबा, विश्व की सबसे लंबी सीमा कौन से दो देशों के बीच में पड़ती है, तो विश्व की सबसे लंबी सीमा यूएसए और कनाडा के बीच में, कहां के बीच में, यूएसए और कनाडा के बीच में, ठीक है, यूएसए साथी और कनाडा के बीच में कितने इसकी लंबाई हो जाती है, तो 8890 किलोमीटर अप्रोक्स हो जाती है, तिरानवे किलोमीटर वैसे शायद, ठीक है। याद रखिएगा ये जो कौन सी सीमा हो जाती है, इसको कौन सी रेखा अलग करता है, तो विश्व की सबसे लंबी सीमा को कौन सी रेखा अलग करती है, तो 49 डिग्री समानांतर रेखा, ठीक है, 49 डिग्री समानांतर रेखा क्या करती है, इसको अलग करती है। 49 डिग्री पैरेलल लाइन क्या करती है, इसको अलग करती है। 49 डिग्री पैरेलल लाइन क्या करती है, इसको अलग करती है। यहां तक चीजें समझ में आया, यहां तक चीजें समझ में आया बाबू, यहां तक समझ में आया कनाडा के बारे में, ठीक है। ये सारे चीज याद रहेगा। अब याद रहेगा यहां पे साथ एक बहुत ही बड़ी खाड़ी दिख रही है, ठीक है, यहां पे बहुत ही बड़ी खाड़ी दिख रही है, ये कौन सी खाड़ी हो जाती है, यहां पे एक खाड़ी दिख रही है हडसन की खाड़ी, ठीक है, हडसन की खाड़ी। यहां पे क्या देख रहे हैं, हडसन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, कौन सी खाड़ी, हडसन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी कहां पर जाती है, हडसन की खाड़ी, ध्यान सुनेगा, अब जितना जितना बता रहा हूं उतना कीजिएगा। हडसन की खाड़ी, हडसन बे, कौन सी भी, हडसन बे, हडसन, हडसन की खाड़ी पूछेगा, हडसन की खाड़ी कहां पर है, हडसन की खाड़ी कहां पर है, कनाडा में, ध्यान सुनेगा, हडसन की खाड़ी कहां पर है, कनाडा में हो जाती है। हडसन की खाड़ी कहां पर जाती है, कनाडा में हो जाती है। हडसन की खाड़ी कहां पर, कनाडा में हो जाती है। यहां पे तीन महत्वपूर्ण झील लिखे जो एकदम कनाडा में, कनाडा के तीन महत्वपूर्ण झील लिखेगा। कनाडा के साथ ही क्या लिखेगा, तीन महत्वपूर्ण झील लिखेगा। यहां पे दिख रहा होगा थोड़ा सा पानी पानी सा, ठीक है, कनाडा का तीन महत्वपूर्ण झील, यहां पर देखो एक झील है, ये दिख रहा है पानी पानी सा झील, कनाडा का झील। धीरे धीरे आपको मैप वगैरह मैं कराऊंगा, कुछ चीजें अभी बता रहा हूं, बाकी जब मैप वाली क्लास आप लोग को स्टार्ट करूंगा ना वहां पे पूरा बताऊंगा। कनाडा के तीन महत्वपूर्ण झील रखिएगा, कौन कौन सा साथी, ग्रेट बियर झील, ठीक है, कौन कौन सा झील, ग्रेट बियर झील, ग्रेट बियर झील, ग्रेट बियर लेक, कौन सा, ग्रेट बियर लेक कहां पर है, कनाडा में, महत्वपूर्ण झील हो गया, याद रहेगा ग्रेट बियर लेक, याद रहेगा ग्रेट स्लेव लेक, ठीक है, great S L A V Slave lake, ठीक है, ग्रेट स्लेव लेक और ग्रेट विनीपेग, चलेगा तो एक ग्रेट ग्रेट लगा ग्रेट विनीपेग लेक, ठीक है, तो ग्रेट विनीपेग, ठीक है, विनीपेग लेक, विनीपेग लेक, ठीक है, ये वही जो विनीपेग शहर है, ठीक है, तो ग्रेट विनीपेग लेक। तो याद रखिए साथी ये कौन सा हो जाता है, ये कौन सा हो जाता है, याद रखा बियर, ठीक है, ग्रेट बियर लेक, ठीक है, ग्रेट स्लेव लेक, ठीक है, ग्रेट स्लेव लेक और विनीपेग, ठीक है, विनीपेग। तो Bear Slave Winnipeg, Bear Slave Winnipeg, Bear Slave Winnipeg, सही है, Bear Slave Winnipeg, Great Bear Lake, Great Slave Lake और ग्रेट विनीपेग लेक। यहां तक चीजें क्लियर। अब इनके बीच में एक याद रहेगा, यहां पे साथी विनीपेग से एक नदी जाती है, ठीक है, विनीपेग से एक नदी जाती है, महत्वपूर्ण नदी हो जाती है, विनीपेग से एक नदी जाती है, ये नदी है, ठीक है, विनीपेग से समझिए एक नदी जाती है, इसका नाम है नेल्सन नदी, ठीक है, नेल्सन नदी, याद रखेगा। चलिए अगले सवाल, अगले में पढ़ते हैं, ठीक है, दो नदी, दो तीन नदियों के बारे में। यहां पर यह झील याद रखिएगा, कौन सा झील, तो ग्रेट बियर स्लेव विनीपेग, ठीक है, याद रखिएगा इसको, याद रखिएगा ना। चलेगा अगले सवाल की तरफ बढ़ते, चलेगा। ये कनाडा को थोड़ा सा जूम करता हूं, जहां पे कनाडा, कनाडा का साथ ही जूम करता हूं तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, झील बताया, ठीक है, आपको झील बताया। जब झील बताया तो झील में मैंने बताया था तो बियर झील याद रहेगा, बियर, ठीक है, बियर झील याद रहेगा, बियर झील, ग्रेट बियर झील, ग्रेट स्लेव झील, ठीक है, ग्रेट बियर झील हो गया, ग्रेट स्लेव झील, ग्रेट स्लेव झील, ठीक है, ग्रेट स्लेव झील हो गया, ग्रेट स्लेव झील हो गया, याद रहेगा। और साथ ही विनीपेग, ठीक है, विनीपेग झील हो गया, कौन सा? विनीपेग झील। ये तीन साथी कनाडा के महत्वपूर्ण झील जो आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, ये आपसे पूछा जा सकता है। नोट कर लिया भैया, नोट कर लिए। यहाँ की नदी बहुत सारे नदी है, लेकिन यहाँ पे कुछ नदियों के बारे में, दो नदी के बारे में बताऊंगा। और 2018 या 19 में एक पेपर में पूछा, 18 में शायद पूछा गया था या 19 में पूछा गया था, जनवरी में शायद पेपर हुआ था क्या एसएससी का 2000 जनवरी या 20, 2020 में हुआ था, 2020 जनवरी में एसएससी का पेपर हुआ था। यह पूछा था सिंपल से कि नेल्सन नदी कहां पर है, ठीक है, नेल्सन नदी याद रखिएगा, नेल्सन नदी, नेल्सन नदी कहां पर हो जाती है, नेल्सन नदी, नदी के बारे में क्या याद रखिएगा, नेल्सन नदी, नेल्सन रिवर कहां पे साथी, दो नदी के बारे में अभी यहां पे याद रखेगा, नेल्सन, ठीक है, नेल्सन नदी, नेल्सन रिवर, ठीक है, नेल्सन, नेल्सन नदी। और दूसरा याद रखिएगा साथी मैकेंजी रिवर, ठीक है, याद रहेगा कौन सा, दूसरा मैकेंजी नदी, एम ए के, ठीक है, M A C K E N, K E N Z I Mackenzie river, ठीक है। तो नेल्सन नदी और मैकेंजी नदी, नेल्सन नदी और मैकेंजी नदी, इन दोनों को कहां पर हो जाती है, कनाडा में। नेल्सन नदी, मैकेंजी नदी कहां पर जाती है, कनाडा में हो जाती है। याद रखिएगा साथी, ये जो नेल्सन नदी हो जाती है, ठीक है, ये जो नेल्सन नदी हो जाती है कहां से निकलती है, इसका ओरिजिन लिखेगा, ओ फॉर ओरिजिन लिखेगा, ठीक है, इसका सोर्स लिख लीजिएगा कि कहां से निकलती है, और एम फॉर इसका मुहाना कहां पर जाता है, कहां पे मुहाना कहां पर जाता है। याद रखिएगा ये जो नेल्सन नदी हो जाती है, ये जो विनीपेग मैंने झील बताया, देखो तीनों का झील, ये क्या हो गया, विनीपेग झील हो गया, कौन सा, या विनीपेग झील हो गया, विनीपेग झील हो गया, ठीक है, विनीपेग झील हो गया। ये साथ ही ग्रेट स्लेव झील हो गया, कौन सा, ग्रेट स्लेव झील हो गया, और ये ग्रेट बियर झील हो गया, ठीक है, ग्रेट बियर झील हो गया, चलेगा। तो याद रहेगा यहां से साथ ही नेल्सन नदी निकलती है, ठीक है, और जाके हडसन की खाड़ी में मिलती है, ठीक है। तो कहां पे निकलती है, कहां पे नेल्सन नदी, कहां पे, विनीपेग झील से, कहां पे, विनीपेग झील से। नेल्सन नदी कहां से निकलेगी दोस्त, विनीपेग झील से, विनीपेग झील, विनीपेग झील कहां पे जाके मिलती है, मुहाना कहां पर है, हडसन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी कहां पर, हडसन की खाड़ी। याद रखिएगा मैकेंजी साथी जिस तरीके के भारत में, इस तरीके से समझ लिया, जिस तरीके से गंगा यमुना ब्रह्मपुत्रा नदी भारत में फेमस नदियां है ना, उसी तरीके से हो जाती है। मैकेंजी नदी की बात करता हूं साथी, यह मैकेंजी नदी कहां से निकलती है, मैकेंजी नदी निकलती है ग्रेट स्लेव झील से, ठीक है। इसका जो ओरिजिन हो जाता है, इसका जो ओरिजिन हो जाता है स्लेव झील हो जाता है, इसका जो ओरिजिन हो जाता है स्लेव लेक हो जाता है, ठीक है, स्लेव लेक हो जाता है, इसका ओरिजिन क्या हो जाता है, स्लेव लेक हो जाता है, और जाकर कहां पर मिलती है, इसका जो मुहाना हो जाता है, मुहाना कहां पर जाता, तो मुहाना हो जाता साथी कहां पर जाता, ये आर्कटिक ओशन में, कहां पे, आर्कटिक ओशन में, ठीक है, आर्कटिक ओशन, आर्कटिक ओशन, ठीक है, आर्कटिक ओशन, आर्कटिक ओशन। अब ध्यान सुनिए, मैंने आप लोग को क्या क्या बताया, कनाडा का सबसे बड़ा शहर बताया, तीन शहर के बारे में बताया, कनाडा की शहर ओटावा, ठीक है, मैंने कनाडा के कुछ शहरों के बारे में बताया, किसके किसके बारे में बताया, ओटावा राजधानी, ठीक है, टोरंटो सबसे बड़ा शहर, विनीपेग एक शहर के बारे में बताया, विनीपेग एक शहर के बारे में बताया, ठीक है, विनीपेग एक शहर के बारे में बताया था क्योंकि वहां पे सबसे बड़ी मंडी हो जाती है। कहां पे? विनीपेग में क्या हो जाती है सती? सबसे बड़ी मंडी। विनीपेग में क्या हो जाती है? सबसे बड़ी मंडी हो जाती है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि ओजोन लेयर को लेकर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन किया गया था, ठीक है, ओजोन लेयर को लेकर साथी क्या किया गया था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब साइन किया गया था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब साइन किया गया था? बहुत सही, शानदार, चलेगा। तो याद रहेगा साथी ओजोन लेयर को लेकर, तो यहां पे एक और शहर है जिसका नाम है मॉन्ट्रियल, ठीक है, तो कनाडा में एक और शहर का याद रहेगा मॉन्ट्रियल, ठीक है, कनाडा का एक और शहर याद रहेगा, कनाडा का एक शहर याद रखेगा मॉन्ट्रियल, ठीक है, कनाडा का एक और शहर रखेगा मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल, ठीक है, मॉन्ट्रियल। यहां पे साथी क्या याद रखिएगा, कनाडा के मॉन्ट्रियल से क्या क्या याद रखिएगा, यहां पे साथी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन किया गया था। कहां पे? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब साइन किया गया था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब साइन किया गया था? उन्नीस सौ सतासी में। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब साइन किया गया था? 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी में। याद रखिए साथी इसी मॉन्ट्रियल में, ठीक है, इसी मॉन्ट्रियल में क्या हो जाता है? वाडा। वाडा का नाम सुने ना, वाडा, वाडा का मुख्यालय कहां पर है? वाडा का मुख्यालय इसी मॉन्ट्रियल में क्या है? वाडा का मुख्यालय, वाडा का मुख्यालय, वाडा का मुख्यालय, वाडा का हेडक्वार्टर, वाडा का हेडक्वार्टर इसी मॉन्ट्रियल में वाडा का हेडक्वार्टर। तो चार पांच शहरों के बारे में बता इसका, ठीक है, चार पांच शहरों का बताया इसके बारे में। देखो अब यही चीज दोस्त, जब ना मेरे पास तो एक लिमिटेड समय है, तब आपको जगह के साथ आप लोग देख रहे हो, जब मैं आप लोग को मैप पढ़ा रहा हूं, मैप से वहां से रिलेटेड मेन मेन चीजें भी बताते जा रहा हूं। इसी तरीके से जब एप्लीकेशन पे जब मैं आपके लिए मैप की क्लास लेकर आऊंगा पूरा का पूरा, वहां से कुछ इतिहास है तो इतिहास के बारे में बताऊंगा, ठीक है, इतिहास के बारे में बताऊंगा, चलेगा, इतिहास के बारे में बताऊंगा। यहां पे याद रहेगा इसका जो पूर्वी, यहां पे साथी जो सबसे पश्चिमी द्वीप हो जाता है, इसका जो सबसे पश्चिमी द्वीप हो जाता है, आइलैंड की बात करता हूं तो इसकी कुछ मेन आइलैंड की बात करता हूं तो वैंकूवर आइलैंड, ठीक है, तो वैंकूवर, वैंकूवर द्वीप साथी कहां पर जाता है? वैंकूवर द्वीप, ठीक है, वैंकूवर द्वीप, ठीक है, तो वैंकूवर द्वीप कहां पर जाता है? यह कनाडा में जाता है, वैंकूवर द्वीप, यह सबसे पूर्वी है, जबकि सबसे सबसे पश्चिमी है कौन सा? सबसे पश्चिमी द्वीप हो जाता है। अगर मैं बात करता हूं साथी इसकी सबसे सबसे पूर्वी द्वीप कौन सा हो जाता है? सबसे पूर्वी द्वीप जहां पर वो जहाज डूब गया था, कौन सा जहाज डूब गया था? जहां पर अरे वो जहाज डूब गया था, सबसे बड़ी वाली जहाज कौन सी जो डूब गया था? याद रहेगा न्यू फाउंडलैंड, याद रहेगा न्यू फाउंडलैंड, कौन सा? न्यू फाउंडलैंड, ठीक है, न्यू फाउंड लैंड, ठीक है, न्यू फाउंडलैंड हो जाता है, न्यू फाउंडलैंड हो जाता है, न्यू फाउंडलैंड हो जाता है। कौन सा? न्यू फाउंडलैंड। यहाँ पे साथी बैफिन आइलैंड हो जाता, बैफिन, ठीक है, बैफिन द्वीप हो जाता, बैफिन द्वीप हो जाता है, याद रखा। विक्टोरिया द्वीप हो जाता है, विक्टोरिया द्वीप हो जाता है। ये कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पे द्वीप हो जाते हैं। कौन सा? कुछ महत्वपूर्ण द्वीप हो जाता है, ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण द्वीप हो जाते हैं। अरे कौन सा जहाज वो डूब गया था? पहले यात्रा में अपना डूब गया था, पहले यात्रा में डूब गया था, टाइटेनिक, चलेगा टाइटेनिक। तो यहां तक चीजें कनाडा के बारे में थोड़ा सा आपने जाना, कनाडा के बारे में थोड़ा सा आपने जाना, समझ में आया, ठीक है, समझ में आया ना, चलेगा आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलेगा। तो मैंने वो झील बताया, तीन झील बताया, याद रखे साथी कनाडा और, ठीक है, कनाडा और यूएसए के बीच में साथी चार झील है, ठीक है। बॉर्डर पे बात करता हूं तो चार झील हो जाता है। ग्रेट फाइव के नाम से चार झील आते हैं, ग्रेट फाइव लेक के बारे में याद रखा, ग्रेट फाइव लेक में चार झील आते हैं, ग्रेट फाइव लेक, ठीक है, ग्रेट फाइव लेक में चार झील आते हैं, याद रहेगा कौन कौन से, जिसमें कि चार कनाडा और यूएसए के बॉर्डर पर हो जाते हैं। ये भाई अमेरिका का जब अमेरिका जब पढ़ाता हूं तो वहां पर बताता हूं, याद रहेगा। सुपीरियर झील, कौन सा? सुपीरियर, सुपीरियर झील याद रहेगा, सुपीरियर झील, सुपीरियर झील की बात करता हूं। फिर इसके बाद कौन सा होगा? मिशिगन, ठीक है, सुपीरियर झील मिशिगन, ठीक है, सुपीरियर झील हो गया, मिशिगन झील हो गया, मिशिगन झील हो गया, याद रहेगा। सुपीरियर हो गया, मिशिगन हो गया, याद रहेगा। हुरोन झील, ठीक है, लेक हुरोन, हुरोन झील हो गया, हुरोन झील हो गया, याद रहेगा। एरी, कौन सा? एरी झील हो गया, ठीक है, एरी झील हो गया। और भाई साहब कौन हो गया? तो एरी झील हो गया। और याद रहेगा लेक ओंटारियो, ठीक है, तो lake Ontario, lake Ontario, lake Ontario. Session को शेयर कर देना सभी के सभी साथी। लेक ओंटारियो, ठीक है, ओंटारियो झील, ओंटारियो झील। इन सभी में से याद रहेगा, इन सभी में से याद रखेगा ये वाला जो झील है, ये वाला जो झील है क्या हो जाता है? ये वाला झील अमेरिका में, कहां पर है? ये वाला झील कहां पर यूएसए में जाता है। सवाल आपसे पूछेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा झील, निम्नलिखित में से कौन सा झील पूर्ण तरीके से यूएसए में है? तो मिशिगन, ठीक है, मिशिगन। बाकी सुपीरियर, हुरोन, एरी, ओंटारियो, ये सभी के सभी कनाडा और यूएसए के बॉर्डर पर हैं, ठीक है। कनाडा ये वाला पोर्शन में यहाँ पे देख रहे हो, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन में पांचों के पांचों हो जाते हैं, ठीक है। ये वाला पोर्शन यहाँ पे जो ब्लू ब्लू दिख रहा है ना यहाँ पर, ठीक है, ये वाला पोर्शन क्या हो जाता है? ग्रेट फाइव लिख हो जाता है। कौन सा? ये वाला पोर्शन, ठीक है, पांच झील हो जाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको आठ झील बताया, ठीक है, आठ।